नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की भविष्यवाणी जो आज आप सभी को बताने वाले हैं, आपके जीवन में जो घटित होने वाले हैं, दोस्तों, इतिहास में ऐसा घटना, ऐसा चमत्कार कभी नहीं हुआ होगा। जी हां दोस्तों, मैं प्रदीप मिश्रा आप सभी की जो जानकारी देने वाले हैं, जो भविष्यवाणी आज करने वाले हैं, दोस्तों, एकदम 110% सच होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकता। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ऐसा शुभ योग हो जाना, पर्चे में ऐसा चमत्कार अचानक हो जाना, दोस्तों कोई साधारण सी बात नहीं है, जरूर ही कुछ संकेत की बात है। ऐसा अद्भुत घटना होगा जो इस पर्चे में आपका नाम आया है, आपका पर्चे में आपके इस चिट्ठी में निकाला है, जो कि दोस्तों यह पर्चा कोई ऐसी वैसी पर्चा नहीं होगी। दोस्तों स्वयं ऐसे पर्चे भगवान लिखते हैं, उनके कर्मों को देखकर इस पर्चे को बनाया जाता है, जो कि दोस्तों आपकी जीवन का आकलन करने के बाद, आपकी राशि में बहुत ही छानबीन करने के बाद ऐसे पर्चे हम आप सभी को बताने वाले हैं। दोस्तों यह राज जो आप सभी को बताने वाले हैं, दोस्तों पूरे जीवन में कोई नहीं बताया होगा और नहीं कभी आपने कहीं से सुना भी होगा। दोस्तों यह घटना आपको सात जन्मों तक याद रहेगा और यही घटना, यही शुभ फल आपको आगे की ओर लेकर जाएगा। आपका किस्मत बदल कर रखिएगा। दोस्तों ऐसी घटना जब आप सुनेंगे तो दोस्तों पूरे परिवार में खुशी का माहौल छा जाएगा, आपकी आंखों से आंसू निकल जाएंगे, क्योंकि दोस्तों ऐसा चमत्कार ही आप सभी के जीवन काल में हुआ है। दोस्तों अगले 48 घंटे के अंदर आपको वह शुभ फल मिलने वाले हैं, वह कर्मों के फल आपको मिलने वाले हैं जो कि दोस्तों पिछले समय में अपने भगवान से मांगे थे, उनके प्रति अपना हाथ फैलाकर विनती किए थे। दोस्तों उन्हीं का फल, वही चमत्कार अब स्वयं भगवान सुन लिया है और आपके पिछले जन्मों का, पिछले सालों का सारे परेशानी, सारे कष्टों का निवारण अब स्वयं ईश्वर करने वाले हैं। जी हां दोस्तों, आपने अपने जीवन में उतार चढ़ाव का समय बहुत देखा है। पिछले एक से दो सालों से आप बहुत अधिक कष्ट से गुजर रही हैं। आर्थिक परेशानियां आपको बहुत अधिक परेशान कर रही हैं। जीवन के उतार चढ़ाव में, या यूं कहें कि परिवार की जिम्मेदारियों के कारण आप इतने व्यस्त हो चुके हैं कि अपने बारे में भी सोचना भूल चुके हैं। आपका यही संघर्ष, यही मेहनत अब आपका भाग्य चमकाने जा रही है। दोस्तों अब ईश्वर भी आपकी लगन देखकर खुश हो चुके हैं, इसलिए अगले 48 घंटों में आपको ऐसी ऐसी खुशखबरियां मिलेंगे जिनको सुनने के बाद आप एकदम हैरान रह जाएंगे। जी हां दोस्तों, आपके जीवन को एक नई दिशा प्राप्त हो जाएगी। आपने जिसे हर समय अपने मन में दबाकर रखा, ऐसी इच्छाएं अब अगले 48 घंटों में पूरी होने वाली है। जी हां दोस्तों, आपका सपना अब सच होने जा रहा है और जब यह सपना सच होगा तो आपके आंसू आने स्वाभाविक सी बात है।
हम आपको बता दें कि ग्रहों की चाल लगातार बदलती रहती है और इस बदलती चाल में यदि ईश्वर का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त हो जाएगा, जो कि अब आपको प्राप्त हो चुका है, क्योंकि आपकी लगन, आपका त्याग और आपका बलिदान ईश्वर को बहुत अधिक भा गया है। इस वजह से ईश्वर का आशीर्वाद भी आपको मिल गया है। तो ऐसी स्थिति में जीवन में कुछ शुभ संकेत प्राप्त होने शुरू हो जाती हैं, जो बदलाव का मुख्य आधार बनते हैं। लेकिन दोस्तों, हम आपको बता दें कि जब हमारा अच्छा समय हमारे नजदीक आता है तो बुरा समय भी आसपास ही होता है। वह हमारे मन को ऐसे भटका देता है, हमारे विचारों में ऐसे बदलाव लेकर आता है कि हम कुछ ना कुछ ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिनकी कीमत हमें बहुत महंगी पड़ती है। जी हां दोस्तों, तो आपको हम सतर्क करना चाहेंगे कि अगले 48 घंटों में आपको चार ऐसे काम हैं जो भूल कर भी नहीं करते हैं, वरना सब कुछ खराब हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा और आपके हाथ में कुछ भी नहीं आएगा। यह अच्छा समय कब आकर गुजर जाएगा, आपको इसकी भनक तक नहीं लगेगी। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आपके जीवन में यह अच्छा समय पहली बार आया है। पहले भी आपके जीवन में कई बार ऐसी परिस्थितियां बनी हैं जब आप अपनी मनचाही सफलता के बहुत करीब पहुंचे थे। आपको सब कुछ आसान लगने लगा था, फिर कुछ ऐसा हो गया, आपका जीवन पुरानी रास्ते पर चला गया, यानी जैसा था वैसा ही हो गया। सफलता आपके हाथ में आते आते रह गई। तो ऐसा इसलिए होता है दोस्तों, क्योंकि जब ईश्वर हमसे प्रसन्न होते हैं तो हमें कुछ देना चाहते हैं, लेकिन उसी समय हमारे आसपास मौजूद नकारात्मक शक्तियां भी अपना असर हमारे ऊपर डालती हैं और हमें कामयाब होने से रोकती हैं। तो आपको हम सतर्क करना चाहते हैं कि आपको भूल कर भी यह चार काम नहीं करने हैं, वरना सब कुछ खराब हो जाएगा, बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा। दोस्तों, हम आपको बता दें कि इस वीडियो का निर्माण ग्रहों का पूरा विश्लेषण करने के बाद, साथ ही साथ पंचांग का अध्ययन करने के बाद किया गया है। इस वीडियो को बनाने में हमारी बहुत मेहनत लगी है। तो दोस्तों, हम आपसे बस यही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, शुरू से लेकर अंत तक वीडियो के एक भाग में बताई गई हर एक बात को समझने का प्रयास करें। इस वीडियो को यदि आपने पूरा देख लिया और समझ लिया तो आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा, इस बात का हम आपसे वादा करते हैं। जी हां दोस्तों, तो इसी के साथ साथ वीडियो शुरुआत करते हैं, लेकिन आपसे निवेदन है कि कमेंट में पूरे भक्तिभाव के साथ जय मां लक्ष्मी, जय मां भवानी अवश्य लिखें। माता आपका कल्याण करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी दबा दें।
हम आपके लिए जीवन उपयोगी ज्ञानवर्धक बातें हमेशा वीडियो के रूप में रोज लाते रहते हैं। यदि आपको एक नया वीडियो, ज्ञानवर्धक वीडियो मिलता रहेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। भगवान श्री कृष्ण के एक बहुत ही सुंदर विचार के साथ हैं। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे अर्जुन, एक सच्चे और अच्छे इंसान की पहचान यह होती है कि वह परिस्थितियों के वश अपना स्वभाव नहीं बदलता है। उसे चाहे जीवन में अच्छा फल प्राप्त हो रहा हो, चाहे बुरा फल प्राप्त हो रहा हो, वह हमेशा ईश्वर में लीन रहता है और अपने हर एक कर्म को ईश्वर को समर्पित करता है, क्योंकि समय तो हमेशा बदलता रहता है। यदि आज समय बुरा चल रहा है तो कल अच्छा भी चलेगा, लेकिन इंसान का मूल स्वभाव नहीं बदलना चाहिए। जीवन से उसे मनचाहे फल प्राप्त नहीं हो रहे हैं तो ऐसे में उसे ईश्वर से प्रार्थना करनी चाहिए और अपनी आस्था को मजबूत करना चाहिए, और यदि उसे मनचाहे फल प्राप्त होने लगे तो उसे ईश्वर का धन्यवाद भी करना चाहिए। ऐसा इंसान एक सच्चा इंसान होता है और उस इंसान के साथ हमेशा मैं मौजूद रहता हूं, यानी भगवान श्री कृष्ण स्वयं है, मौजूद रहते हैं। जी हां दोस्तों, इतना सुंदर और पवित्र विचार है। यदि आपको यह विचार पसंद आया है तो आप इसे अपने जीवन में अवश्य उतारें और कमेंट में जय श्री कृष्ण राधे राधे लिखकर वीडियो को एक प्यारा सा लाइक भी अवश्य करें। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं अगले 48 घंटों में कौन से बड़े बदलाव आपके जीवन में होने वाले हैं, जिससे आपको किस प्रकार सीधे तौर पर फायदा होगा और कौन से हैं वह चार काम जो आपको भूल कर भी नहीं करनी है, वरना सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। जी हां दोस्तों, अगले 48 घंटों में ग्रहों का एक ऐसा योग बन रहा है जो सीधे तौर पर आपके मानसिकता पर, आपकी बुद्धि पर प्रभाव डालेगा और आपके मन में सकारात्मक विचारों की बाढ़ सी आ जाएगी। आपको अपनी उपलब्धियों पर गर्व महसूस होने लगेगा, जो कि आपके मनोबल को बढ़ाएगा। जी हां दोस्तों, आपने अपने जीवन में जो भी संघर्ष किए हैं, जो भी मेहनत की है और जो भी छोटी मोटी सफलता हासिल की है, उन सब को आप याद करेंगे और उससे आपको अपने ऊपर गर्व का एहसास होगा। और दोस्तों, ये बात सच भी है, क्योंकि जिंदगी के जितने भी उतार चढ़ाव आपने देखे हैं और उन उतार चढ़ाव हमें आपने जिस प्रकार से अपने आप को संभालते हो, हिम्मत देते हुए आगे बढ़ाया है, यह तारीफ के काबिल है। जिन परिस्थितियों में सामान्य लोग टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, उन परिस्थितियों में आपने बहुत ही उत्तम प्रदर्शन किया है और इन सब बातों को याद कर कर आप अपने ऊपर गर्व महसूस करेंगे और आपको अच्छा भी लगेगा।
जी हां दोस्तों, अगले 48 घंटों में जो योग बन रहे हैं उन्हें योग से आपको लंबे समय तक फायदा होने वाला है। जी हां दोस्तों, एक ऐसा इंसान जिससे आपके पिछले लंबे समय से कुछ अनबन से चल रही थी, उस इंसान से अब आपका तालमेल अच्छा बैठने लगी, संबंध फिर से मधुर हो जाएगा। जी हां दोस्तों, परिवार से भी आपको भरपूर सहयोग प्राप्त होने लगेगा और जो लोग आपके खिलाफ रहते थे, कुछ ऐसी मानसिकता बदलेगी उनकी कि अब वह आपका सपोर्ट करेंगे और आपका सम्मान भी करेंगे। जी हां दोस्तों, लेकिन ऐसे में आपको भी सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। आपको लोगों से अधिक चर्चा नहीं करनी है और भूल कर भी ऐसी बातों को नहीं छोड़ना है जिनसे आप बहस में पड़ जाएं, क्योंकि आप जिस भी इंसान के साथ बहसबाजी में पड़ेंगे उसमें केवल और केवल आपका ही नुकसान होगा, क्योंकि कुछ हद तक नकारात्मकता आपके जीवन में भी प्रवेश करेगी और आपकी मानसिकता भी दूषित होगी। जी हां दोस्तों, तो आपको इस मामले में थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है कि साथ ही साथ आपको बिजनेस की किसी डील को करने से पहले बहुत सोच विचार कर लेना चाहिए। यदि आप किसी जमीन की या फिर किसी वाहन आदि की खरीद फरोख्त कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा समझ जाना चाहिए। आपके साथ किसी प्रकार की धोखेबाजी भी हो सकती है। जी हां दोस्तों, इस समय आपको भूल कर भी जल्दबाजी नहीं करनी है और नकारात्मक मानसिकता के लोगों से दूरी बनाकर रखनी है, क्योंकि ऐसे लोगों की वजह से आपके जीवन में भी नकारात्मकता आ सकती है। आपका मन और आपका सम्मान दोनों ही खराब हो सकते हैं। आपके अंदर एक कमी यह भी है कि आप दूसरों से अच्छे व्यवहार की उम्मीद करते हैं जैसा आप दूसरों के बारे में सोचते हैं। आप चाहते हैं कि वे लोग भी आपके बारे में वैसा ही सोचें और आपकी उसी प्रकार खुली थी उसे मदद करें, लेकिन दोस्तों यह सच नहीं है। ऐसा आपके साथ होता नहीं है, जिस वजह से आपका मन दुखी हो जाता है, यानी कि अपनों से ही जब आपकी उम्मीद टूटती है तो आपको दुख पहुंचता है। तो हम आपको सलाह देंगे कि जितना हो सके उतना आप दूसरों से उम्मीद लगाना बंद करें और अपने आत्मविश्वास को बढ़ाएं और अपने कर्मों की शक्ति को प्रबल करें। इससे आपको शांति और सुख की प्राप्ति होगी। जी हां दोस्तों, इस समय आप अपने मन को समझाएं और अकेले ही अपने जीवन का सफर तय करने की और अपने संघर्ष से बाहर निकलने की कोशिश करें और आपको सफलता ही तब प्राप्त होगी जब आप अपने ऊपर पूर्ण विश्वास रखते हुए अकेले ही कदम उठाने की हिम्मत करेंगे। दूसरों का साथ आपको हमेशा आपको निराश ही करेगा।
जी हां दोस्तों, इस समय आप अपने मन में एक नई ऊर्जा का संचार महसूस करेंगे। शारीरिक तौर पर भी आप अपने आप को काफी स्वस्थ और ऊर्जावान महसूस करेंगे। महिलाओं के लिए समय बहुत अच्छा बीतने वाला है। उनके मन में भी शांति और सुकून का एहसास होगा और जिन बातों को लेकर मन में कुछ चिंताएं सताती रहती थीं, उस तरफ से आपका ध्यान हट जाएगा। जी हां दोस्तों, क्षमता से अधिक काम करने की वजह से आपको शारीरिक थकान का एहसास हो सकता है, तो हम आपको सलाह देंगे कि काम करते करते बीच-बीच में आपको थोड़ा आराम करने की भी आवश्यकता नहीं। कि आपकी राशि के जातकों का स्वभाव ही ऐसा है कि जब काम करते हैं तो सब कुछ भूल जाते हैं और कठोर परिश्रम से कार्य करते हैं, जिससे इन्हें दूसरों से अधिक थकान का एहसास होता है। इस समय आपको पिछली नकारात्मक बातों के बारे में नहीं सोचना है, इससे आपका समय और ऊर्जा ही खराब होगी। जी हां दोस्तों, आपकी एक गलत आदत यह भी है कि आप जरूर से ज्यादा अपने बारे में और अपनी बुरी समय के बारे में सोचते रहते हैं और इन्हीं विचारों से आपके मन में कभी-कभी बहुत अधिक नकारात्मकता इकट्ठी हो जाती है और आपकी शारीरिक और मानसिक ऊर्जा कम हो जाती है। जी हां दोस्तों, इस समय आपको चाहिए कि आप अपना समय बिल्कुल भी बर्बाद ना करें और पूरी शक्ति के साथ अपने कार्यों में मन लगाकर मेहनत करें। वहीं से आपको सफलता के नए रास्ते प्राप्त होंगे। यह समय ग्रहों की स्थिति कुछ इस प्रकार बन रही है कि आपके मन में ईश्वर का, भक्ति का और आध्यात्मिकता का भाव भी उत्पन्न होगा। जी हां दोस्तों, जो कि समय की आवश्यकता है और आपके लिए बहुत जरूरी है। आपको किसने किसी धार्मिक मार्ग का चुनाव करके उस पर आगे अवश्य करना चाहिए। ईश्वर का साथ ही आपको सफलता दिलाएगा। जी हां दोस्तों, अगले 48 घंटों में आपको कुछ ऐसे समाचार प्राप्त होंगे, कुछ ऐसी खबरें प्राप्त होंगे जिन्हें सुनने के बाद आपका मन बहुत प्रसन्न हो जाएगा और आपका आत्मविश्वास भी बढ़ जाएगा। जी हां दोस्तों, इस समय संतान की पढ़ाई लिखाई को लेकर आपके मन में कुछ चिंताएं अवश्य रहेंगे। उसके भविष्य को लेकर भी आपके मन में थोड़ी बहुत पीछे नहीं अवश्य रहेगी। जी हां दोस्तों, इस समय किसी अजनबी और अनजान व्यक्ति पर आपको पूर्ण भरोसा नहीं करना है और अधिक सोच विचार करके आपको अपने समय को भी खराब नहीं करना है। जी हां दोस्तों, पैसे के मामले में आपका समय अच्छा रहेगा। अगले 48 घंटों में अलग-अलग मार्ग से पैसा आपको प्राप्त होगा और पैसे को लेकर पूर्ण नियंत्रण आपके हाथों में ही रहेगा। ऐसे में आप हो थोड़ी सावधानी बरतनी होगी कि आपको जितना हो सके उतना जरूरत के अनुसार ही खर्च करना है और दिखावीबाजी में बिल्कुल भी धन खर्च ना करें, क्योंकि आपके अंदर कभी-कभी एहसास भाव भी देखा गया है कि आप दिखा भी बाजी में पड़कर कुछ अधिक खर्च कर जाते हैं।
हालांकि बाद में आपको इस बात का पछतावा भी होता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो जाती है। जी हां दोस्तों, इस समय आप कुछ अनजान के संपर्क में आएंगे, लेकिन आपको ऐसे में सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। अनजान लोगों पर भरोसा करने से आपको बाद में परेशानी ही उठानी पड़ेगी। आर्थिक और मानसिक समस्याएं आपको गिरेंगे। इस समय आपको भावनात्मक नुकसान पहुंचने की पूरी उम्मीद है, यानी कि लोग आपको भावुक बनाकर अपना काम निकालने की कोशिश करेंगे, तो थोड़ा आपको सतर्क रहना होगा और अपने दिल के बजाय अपने दिमाग से सोचना होगा, वरना आप अपना बड़ा नुकसान करवा बैठेंगे। आप बहुत अधिक व्यस्तता के बावजूद भी अपने परिवारजनों के साथ, अपने मित्रों के साथ अच्छा समय बिताएंगे और आपका कठोर परिश्रम और आपकी दूरदर्शिता अब आपको लाभ देने वाली है, यानी कि अब आपकी आर्थिक तंगी दूर होने जा रही है। जी हां दोस्तों, अब आपके जीवन में आनंद और सुख की घड़ियां आ रही हैं। ऐसे में आपको किसी लंबी यात्रा का विचार नहीं करना चाहिए, क्योंकि लंबी यात्राएं आपको परेशानी में डाल सकते हैं। जी हां दोस्तों, जो भी अच्छा समय आपके जीवन में आ रहा है उसे आप अपने परिवारजनों के साथ ही बिताएं। कहीं घूमने जाने का कोई प्रोग्राम ऐसे में ना करें। जी हां दोस्तों, ऐसे में आपके विरोधी भी अति सक्रिय होंगे, आपके खिलाफ साजिशें करेंगे, आपको परेशान करने की कोशिश करेंगे, तो जितना हो सके उतना आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। यूं ही आंख बंद करके किसी पर भरोसा करेंगे तो आपको अवश्य ही नुकसान होगा। ऐसे में आपको यह भी तय करना होगा कि किन रिश्तों पर आपको कितना ध्यान देना है और कितना समय उनके ऊपर खर्च करना है, क्योंकि रिश्ते नातों के मामले में आप थोड़े से तो भाग्यशाली हैं। आपको अपनों से ही चोट प्राप्त होती है और आपको अपनों से ही परेशानी भी मिलती है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि शेयर वगैरह में निवेश करने के लिए अच्छा समय होगा, लेकिन आपको इस विषय पर अच्छी तरह से ज्ञान हासिल करके ही आगे बढ़ना चाहिए या फिर किसी अनुभवी की सलाह लेकर ही आगे बढ़े, वरना आपको नुकसान भी हो सकता है। जी हां दोस्तों, यह समय कैरियर के लिए भी बहुत अच्छा समय होगा। जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें कहीं ना कहीं से अच्छी खबरें प्राप्त होंगे और उन्हें रोजगार प्राप्त होने के पूरे अवसर प्राप्त होंगे। विद्यार्थियों के लिए भी यह समय अच्छा रहेगा। जीवन में थोड़ी बहुत कठिनाइयां अवश्य रहेंगे, यानी कि पढ़ाई लिखाई को लेकर मन में चिंता है तो अवश्य रहेंगे, लेकिन मन की सारी चिंताएं दूर की जा सकती हैं, जिन्हें दोस्तों व्यापारिक दृष्टिकोण से भी यह समय बहुत अच्छा होगा। उपलब्धियां हासिल होगी। थोड़ी बहुत तकलीफ है आ सकती हैं, लेकिन आपकी चतुराई और सूझबूझ से आप बड़े आराम से उन तकलीफ हो से बाहर निकल जाएंगे और अपने व्यापार को एकदम रास्ते पर लेकर जाएंगे।
व्यापारिक स्थल पर एक बड़ा बदलाव भी आप कर सकते हैं और कई क्षेत्र पर किए गए इस बदलाव का आपको भरपूर लाभ भी प्राप्त होगा। जी हां दोस्तों की नौकरी कर रहे लोगों को कार्यस्थल पर पर सहकर्मियों से पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। इन्हें थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि इन शिकारियों में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो आपसे लगातार जलते हैं। ऊपर ऊपर से भी आप हंसा ही होने का दिखावा करती हैं, लेकिन अंदर से वह आपसे बहुत जलते हैं और आपको नीचा दिखाने का कोई भी मौका छोड़ते नहीं है कि पीछे आपकी चुगली भी करते हैं। तो ऐसे में आपको इनसे सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। कार्यक्षेत्र पर आप अपने काम पर ध्यान देंगे और दूसरों से अधिक चर्चा करते हुए केवल और केवल अपने कार्य के महत्व को समझेंगे तो यही आपके लिए अच्छा होगा और इसी से आपकी उन्नति भी होगी। आने वाले समय में जल्द ही आपको पदोन्नति के आसार भी दिखाई दे रही हैं। उच्च अधिकारियों से आपके संबंध बहुत अच्छे रहने वाले हैं। हालांकि किसी बात को लेकर थोड़ी बहुत अनबन अवश्य हुई थी, लेकिन अब सब कुछ सामान्य हो जाएगा। ऐसे में हम आपको एक सलाह देंगे कि आप तनाव अपने ऊपर किसी प्रकार से हावी ना होने दें। यदि आपके जीवन में किसी प्रकार का विवाद चल रहा है तो वह वाला है और उसका फैसला आपके पक्ष में ही आने वाला है। यह दोस्तों की जो चाल है वह आपके अनुरूप है, आपको लाभ देने के लिए तत्पर तैयार है। बस चाहिए तो आपको बहुत ही संतुलित व्यवहार और सोच समझकर उठाए गए कदम। जी हां दोस्तों, जितना हो सके उतना सकारात्मक रहने की कोशिश करें। आध्यात्मिकता और ईश्वर से जुड़ना आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा। जी हां दोस्तों, जी हां दोस्तों, और सबसे महत्वपूर्ण बात की आप अपनी योजनाओं को, अपनी उपलब्धियों को गुप्त रखें। किसी भी प्रकार से लोगों के सामने अपने भेजना को लें, क्योंकि यही आपकी परेशानी का एक बड़ा कारण भी बन जाता है। लोगों की नकारात्मक भावनाएं, बुरी भावनाएं आपको प्रभावित करती हैं और आपको की नकारात्मकता की ओर खींचते हैं। जी हां दोस्तों, आपका पारिवारिक, आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ही सुंदर रहने वाला है। सभी आपके सपोर्ट में रहेंगे, तो इस समय का आपको पूर्ण लाभ लेना है। जी हां दोस्तों, इस समय आपको कुछ छोटे छोटे उपाय भी करने होंगे जिससे आपका अच्छा समय और आगे बढ़ जाएगा और आपको अधिक से अधिक लाभ पहुंचाएगा। गाय को हरी घास खिलाएं और एक रोटी गाय को अवश्य खिलाएं। साथ ही साथ आपके दरवाजे पर आने वाली किसी कुत्ते को एक रोटी अवश्य खिलाएं। मछलियों को दाना दें और छोटी कन्याओं को शुक्रवार के दिन चावल की मीठी खीर अवश्य खिलाएं। इसी के साथ साथ दोस्तों, हनुमान चालीसा का नित्य पाठ और घर से बाहर निकलने से पहले अपनी जेब में एक लौंग का जोड़ा डालकर आवश्यक निकले। बस इन्हीं सब सावधानियों को आप बनाकर रखें।
छोटे छोटे उपाय करते रहे, आपका जीवन बहुत ही सुंदर और मधुर बनने जा रहा है। अंत में बस आपसे एक ही बात कहेंगे कि कर्म की शक्ति को पहचानें और जितना हो सके उतना अपने कर्म की शक्ति को प्रबल बनाए रखें, क्योंकि आपकी सफलता के दरवाजे आपकी कर्म की प्रबल शक्ति से ही खुलेंगे और ईश्वर भी आपका साथ तब देंगे जब आप कर्म करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। जी हां दोस्तों, और जब आप इन सभी बातों को ध्यान रखेंगे, जब इन सभी कर्मों को आप ध्यान से करेंगे, तब आप देखेंगे कि दोस्तों अब स्वयं मां लक्ष्मी मां भवानी आपको अपने जीवन में और बड़े बड़े चमत्कार, बड़े बड़े सुबह फल देंगे। आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में भी बड़े बड़े खुशखबरी, बड़ी बड़ी कामयाबी आपके हाथ लगेंगे। जी हां दोस्तों, आज से अब आपका कोई अटका हुआ काम संपूर्ण होगा और गुप्त विद्याओं के प्रति भी रुझान बढ़ेगा। किसी भी बात को गहराई से जानने की इच्छा रहेगी। आध्यात्मिकता के प्रति बढ़ रहा आपका ध्यान आपके व्यक्तित्व और स्वभाव में सकारात्मक परिवर्तन ला रहा है। इस समय कर्म और भाग्य दोनों आपके पक्ष में काम कर रहे हैं। आपको व्यवसाय की लाभदायक स्थितियां प्राप्त होने वाली हैं, अतः समय का भरपूर फायदा उठाएं। नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए भी समय बहुत ही लाभदायक है। दिन सुख शांतिपूर्ण व्यतीत होगा। प्रभावशाली लोगों से संपर्क बनेंगे तथा किसी समस्या का भी समाधान मिलेगा। प्रॉपर्टी संबंधी कोई रुका हुआ कार्य संपन्न हो सकता है। निकट संबंधियों के साथ गेट टुगेदर संबंधी प्रोग्राम बनेंगे। घर के रखरखाव और व्यवस्था संबंधी गतिविधियों में ही दिन का अधिकतर समय व्यतीत होगा और आपके कार्य में अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी। संतान की तरफ से भी कोई शुभ समाचार मिलने से घर में खुशनुमा माहौल रहेगा। फाइनेंस से संबंधित कोई सरकारी कार्य संपन्न हो सकता है। नेगेटिव लोगों के साथ में मुलाकात करते समय अपने व्यवहार को संयमित रखें। किसी भी तरह के वाद विवाद से दूर रहें। बहुत अधिक सोच विचार करना, वो उसमें समय लगाना आपकी कार्य क्षमता को प्रभावित कर सकता है। कोई मनोनुकूल कार्य आज संपन्न होगा और इससे मानसिक सुकून मिलेगा। आप कुछ नया सीखने की चाह रखेंगे। व्यापार तथा पारिवारिक जीवन में बेहतर तालमेल बिठाने में आप सफल रहेंगे। बच्चों की किसी उपलब्धि से मन प्रसन्न रहेगा। ज्यादा दिखावे जैसी प्रवृत्ति से दूर रहें। इससे प्रतिद्वंद्वियों में जलन की भावना आएगी जो कि आपको नुकसान पहुंचा सकती है। आर्थिक निवेश संबंधी कार्यों को भी बहुत अधिक सावधानी पूर्वक करने की आवश्यकता है। कार्यक्षेत्र में स्थिति यथावत रहेगी।
पार्टनरशिप संबंधी व्यवसाय में पारदर्शिता बनाकर अवश्य रखें, अन्यथा छोटी सी बात को लेकर मनमुटाव हो सकता है। नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए ट्रांसफर संबंधी योग बन रहे हैं, इसमें तरक्की भी संभव है। धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में दिन का अधिकतर समय व्यतीत होगा। आप अपने कार्यों को योजनाबद्ध तरीके से संपन्न करें तथा बाहरी गतिविधियों और लोगों के साथ मेल मिलाप पर भी अधिक ध्यान दें। फोन अथवा ईमेल द्वारा कोई लाभदायक सूचना मिल सकती है। इसी के साथ साथ दोस्तों, आज का वीडियो समाप्त करते हैं। कमेंट में पूरे भाव के साथ जय मां लक्ष्मी, जय मां भवानी लिखना ना भूलें। याद रखें, जिनके साथ हैं माता लक्ष्मी, माता भवानी, उनका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। मिलते हैं अगले ज्ञानवर्धक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय मां लक्ष्मी, जय मां भवानी।